हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ रहे हैं विजायक्ता के डियम रूल ओफ डिजलिटी जो की मोस्ट इंपोर्टेंट है एन विएस सेनिक स्कूल के लिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं सरसे पहले हम जानते हैं दो से विभाजित रूल ओफ टू डिजलिटी मतलब कि 2 से कौन कौन सी संख्यागें भाग होती हैं तो हम बात करते हैं लास्ट डिजलिट इज इस इवन जिस संख्या के पीछे 0, 2, 4, 6, 8 या तो यह संख्या खुद हो या किसी के पीछे लगी हो तो क्या होता है दो से संख्या भाग हो जाती है, इकाई का अंक सम होना चाहिए, सम संख्या कौन सी होती है, जैसे 0 हो गया, 2 हो गया, 4 हो गया, 6 हो गया, या 8, यह संख्या है, या तो यह खुद किसी के पीछे हो, या या तो यह संख्या खुद लग रही हो, या किसी के पीछे लग रही हो, तो क्या हो चुम से नाइड हो जाएगा इसके पीछे लगा हुआ है लास्ट है टिजिट एट ऐट तो संक्या समच्छा टू से डिवाइड हो जाएगी कंप्लीट संद्दन किसे डिवाइड हो जाएगीन ju यहां पर देखो last digit क्या है 9 एट 9 तो even number नहीं है even number कौन सी है जीरो दो चार छह आठ तो 1 2 9 1 2 9 2 से डिवाइड नहीं होगा तो यह क्या है दो से भाग नहीं होगी तो रूल क्या कहता है रूल यह कह रहा है कि जो संख्या 0 2 4 6 8 यह संख्या खुद हो यह संख्या किसी के पीछे लगी हो तो यह संख्या 2 से भाग हो जाती है अब हम next rule जान लेती है next rule क्या है facility rule 4 3 तीन से विभाजित मतलब कि 3 से कौन कinement से संख्या भाग हो जाती है बिना divide करें हम कैसे पहचान सकते है suppose करो कि कोई बड़ी संख्या लिख दी गई बड़ी संख्या लिख दी गई कि आपको 6, 3, 9, 4, 8, 7 आपको ये बताना है कि ये संख्या 3 से divide होगी या नहीं होगी तो कैसे बता पाओगी तो उसके लिए आप एक अनुमान लगा सकते हो कि ऐसे ये संख्या लिवाइड हो जाएगी संख्याओं का योग तीन से भाग होना चाहिए अंको के योग में तीन का भाग जाना चाहिए उधारन 3, 8, 1 तो 3, 8, 1 कितना हो गया? कितने हो गये बताओ आप 12 हो गया, कितना? 12, तो 12 तो 3 से भाग होता है इसका मतलब ये संख्या भाग हो जाएगी उसके बाद देखो, 9 और 1 कितना हुआ? 10 10 और 3 कितना हुआ? 13 तो ये संख्या भाग होगी? नहीं उसके बाद देखो, क्या लिख रहा है? 5 और 3, 8 और 1, 9 मतलब कि जोड ना है इन संख्या हो क्या करना है? जोड ना है 5 पलस 3 पलस 1 कितना हो गया? 9 और 9 तो 3 से डिवाइड होता है इसलिए ये संख्या डिवाइड हो जाएगी अब देखो 6 और 3 कितना हो गया? 9 और 9, 18 18 और 4, 22 और 8, 37 कितना बन गया? 37 क्या 37 37 तो 3 से डिवाइड हो जाएगा? नहीं होगा क्योंकि लास्ट में 7 37 3 से डिवाइड नहीं होगा अगर यहाँपे होता 36 क्या होता? 36 तो 3 से डिवाइड हो जाता अंको में योग का 3 से भाग जाना चाहिए जो इनका टोटल है वो तीन से भाग हो जाना चाहिए आहां हम देखते हैं Divisality Rule of 4 यानि कि 4 से कौन कौन से संक्या हैं भाग होंगी Last two digits are divisal by 4 Last two digits are divisal by 4 आखरी की दो संक्या हैं अंतिम दो अंकों में 4 का भाग जाएगा देखो आगे से हमको कुछ नहीं लेखना है कुछ भी संक्या लिख carries हो लिख रहा हो 6,4,8 लेकिन Last में लिख रहा है 3,2 तो Last के 2 digits है जो वो 4 से डिवाइड होती है इसका मतलब क्या है यह संक्या 4 से डिवाइड हो जाएगी जैसे Last digit कितनी है 12 12 का मतलब क्या हुआ कि यह संख्या 4 से डिवाइड हो जाएगी इसमें क्या लिख रहा है 19 क्या लिख रहा है 19 तो 4 से डिवाइड होता ही नहीं है इस पे 16 होता तो 4 से डिवाइड होता 20 होता तो 4 से डिवाइड होता तो इसका मतलब क्या हुआ यह संख्या 4 से divide नहीं होगी 4 से वो संख्या divide होगी जिसके अंतीम दो अक्सर जो deficit होँगी जो अंक होँगे वो 4 से भाग जाएंगे तो वो संख्या भी 4 से विभाजित होगी अब हम next rule जान लेते हैं next rule क्या है validity rule of 5 पाँस से विभाजित पांच से कौन सी संख्या भाग होगी लास्ट डिजिट इस जीरो और फाइफ जिसके इकाई का अंक या तो जीरो हो या पांच हो इकाई का अंक या तो जीरो हो या पांच हो इकाई का अंक जीरो या पांच होने पर उस संख्या में पांच का भाग जाएगा तो वो संख्या क्या होगी वो पूरी संख्या पांस से भाग हो जाएगी पहचान क्या देखनी है लास्ट जो डिजिट है ना लास्ट क्या है फाइफ इसमें क्या है फाइफ इसमें क्या है फाइफ इसका मतलब है यह तीनों संख्या है ना फाइफ से भाग हो जाएगी यह त 647, 647, 647, 647, क्या ये संख्या 5 से डिवाइड हो जाएगी, बताओ अब आप, क्या ये संख्या 5 से डिवाइड हो जाएगी, नहीं होगी, क्यों नहीं होगी, क्योंकि इसका इकाई का जो अंक है, वो कितना है, 7 है, इकाई का अंक कितना है, 7, अगर इकाई का अंक होता 5, क्य होता 0 जैसे लिख दिया मैंने 3 3 0 तो यह संख्या भी 5 से डिवाइड हो जाएगी यह संख्या भी किसे हो जाएगी 5 से यह आप समझ चुके हो कि 5 से कौन सी संख्या भाग हो जिस संख्या के पीछे 0 या 5 लगा हुआ हो वह संख्या 5 से डिवाइड होगी अहम जानते हैं next rule next rule क्या है next rule है अपने पास डिजले टी रूल 4 6 6 से विभाजित 6 से कौन सी संख्या भाग होगी is even and is divisible by 3 it passes both the 2 rule and 3 rule bubble जिस संख्या में 2 या 3 का भाग जाएगा वह संख्या 6 से विभाजित होगी जिस संख्या में किस का भाग जाएगा 2 का या 3 का भाग जाएगा या नहीं है मतलब दोनों का भाग जाना चाहिए तब क्या होगा तब वह संख्या किस से डिवाइड होगी 6 से डिवाइड जैसे कि अब देखो आप एक एक्जामपल लिख रहा है 6702 दूसरा एक्जामपल लिख रहा है 114 अब जो 114 है इन तीनों को प्लस करा क्या आया 6 6 तो 2 से भी डिवाइड होता है और 3 से भी डिवाइड होता है जो 6 है वो तो 2 से भी डिवाइड होता है और 3 से भी तो अब इसको देखो 6 पलस 7 पलस 0 पलस 2 यह संख्या मनी 6 और 7 कितने हो गई 13 6 और 7 कितने हुए 13 13 और 2 कितने हुए 15 कितना हुआ 15 तो 15 तो ना ही तो 2 से डिवाइड होता है 2 से होता है नहीं होता कितने से होता है 3 से कितने पर होता है 5 पर लेकिन मैंने क्या कहा था जो संख्या 2 से भी डिवाइड हो रही हो जो संख्या 2 से भी डिवाइड हो रही हो और वो संख्या 3 से भी डिवाइड होती हो वो संख्या 6 से डिवाइड होगी यानि कि 6 से पूरा-पूरा भाग जाएगी वह संख्या रूल क्या था? जिस संख्या में 2, 3 ऐसा नहीं है कि 2 से भाग हो रही हो संख्या 3 से नहीं हो तो वह वहां पर ये रूल असेप्ट नहीं होगा अब देखो इस संख्या को देखा हमने कितना टोटल आया 15 आया फिफटीन थी से से रिवाइड होता है लेकिन 2 से होता ही नहीं इसका मतलब क्या हुआ? दोनों से भाग होना चाहिए अगर हम बात कर लेते हैं जैसे कि 30 लिख दिया क्या लिख दिया? 30 30- 20 से भी डिवाइड होता है और 3 से भी तो यह संख्या 6 से डिवाइड हो जाएगी किस से डिवाइड? 6 से divide हो जाएगी अहब next rule जान लेते हैं next rule है divisibility rule of 7 चलो the last digit multiple by 7 it and the other digit the result must be divisible by 7 अगर उसके last digit में 5 को गुना कर दिया जाए और उसमें add कर दिया जाए तो वह संख्या क्या होगी 7 से भाग हो जाएगी कैसे इकाई का अंक को 5 से गुना करके बची संख्या में जोड दो जोडने के बाद जो संख्या प्राप्त होती है वह अगर 7 से भिभाजित हो तो पूरी संख्या भी 7 से भिभाजित होगी जैसे क्या लिखा 3,4,3 क्या लिखा 3,4,3 last अंक क्या इसका 3 3 में 5 मंटिप्लाई कर दिया क्या आगया 15 3 को छोड़ कर बच्चा 34 क्या बच्चा 34 और 34 में 15 प्लस कर दिया कितना 15 प्लस कर दिया 49,49 से डिवाइड होता है बिल्कुल होता है last डिजिट को 5 से मंटिप्लाई करके और जो बगी संख्या है उनको जोड़ दू last डिजिट को 5 से मंटिप्लाई करकर बच्ची क्या 34 बच्चा तो उसको उसमें एड करक्या आया 49 आया और 49 किस से डिवाइड हो जाता है 7 से डिवाइड हो जाता है समझ में रहा है ना इसको ना not कर लेना हम जानते है next rule next rule क्या कह रहा है डिजिटी rule of 8 8 से विभाजित पहले हमने क्या जाना पहले हमने जाना 2 से कौन सी संख्याई भाग होती है 3 से कौन सी संख्याई 4 से कौन सी 5 से कौन सी 6 से कौन सी 7 से अब हम जान रहे है 8 से विभाजित 8 से विभाजित अगर अंतिम तीन अंग आठ से विभाजित हैं तो पूरी संख्या भी आठ से विभाजित होगी, देखो कितना 8168 से ڈिवाइड होता है ना बिलकुल होता है तो क्या होगा क्या होगा यह संख्या भाग हो जाएगी इस पर टिकर देना अब बनता है 683502 क्या है संख्या 8 से डिवीजल हो जाएगी बताओ एट से डिविसल हो जाएगी 683502 लास्ट में कितने क्या यह संख्या देखो क्या 68350232 क्या यह संख्या एट से डिवाइड हो जाएगी लास्ट कितने डिजिट 328 से डिवाइड हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि यह संख्या भीτε से डिवाइड हो जाएगी नेक्स्ट रूल जान लेते हम नेक्स्ट रूल है डिजली रूल Off-Nine, 9 से विभाजित 9 से विभाजित The sum of 3 digits is divisal by 9 अंकों का योग 9 से विभाजित होना चाहिए जैसे कि rule 3 में था किसमें था? 3 में 3 में rule क्या था? कि अंकों का योग 3 से विभाजित होना चाहिए अंकों का रोग 3 से विभाजित इसमें क्या है? अंको का योग 9 से भालित होना चाहिए और दो बार प्लस करना है रिपीटिड एड अगर जरूरुत पड़ी तो हम दुबारा भी जोड सकते है 1, 6, 2, 9 कितना हुआ 18 1 प्लस 8 कितना हुआ 9 तो 9 तो 9 से डिवाइड हो जाता है न ऐसे ही इस संख्या को देखो 9 और 7 16, 20, 22, 27, 36 हो गया कितना हो गया 36 तो यह संख्या 9 से डिवाइड हो जाएगी किस से डिवाइड हो जाएगी 9 से डिवाइड तो अब समझ में आ रहा है न अब ही हमने जाना किस किस के रूल जाने हमने 2 से विवाजित कौन से संख्या होती है 3 से विवाजित कौन से संख्या होती है 4 से विवाजित कौन से संख्या होती है 5 से विवाजित कौन से होती है 6 से कौन से 7 से ऐसे कर से हम 9 पर कहुंचेगी अब पस्ता है एक 10 10 से कौन से संख्या विवाजित हो 10 से बहुत संख्या भी वाजित होगी जिसका इकाई का अंक 0 हो जैसे संख्या लिख देता हूँ मैं 3 0 10 से वाजित हो जाएगी संख्या लिख दिया इस को अदो बन को उटा दिया 0 ये संख्या भी 10 से डिवाइड हो जाएगी कैसी लगी आपको वीडियो जदा जदा लाइक सबस्क्राइब और सेयर जरूर करें